हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका जो Underwriting Of Shares है ये इसका भी एक कंटिन्यूशन वीडियो लेक्चर है। सो देखिए इस वीडियो लेक्चर में हमें आज ये देखना है कि वैसे देखिए हमने जो है दो टॉपिक हमने कवर कर लिए कि जब कंपनी जो है अंडरराइटिंग शेयर्स के लिए जाती है तो मेनली जो है कंप्यूट करती है that is the computation of liability of each underwriter, तो उसका सिंपल मेथड भी देती है। और अगर मान लीजिए अगर कोई फर्म अंडरराइटिंग है तो हमने उसका लास्ट वीडियो लेक्चर में देखा था उसका बेसिक स्ट्रक्चर कैसे होता है और उसको हम लायबिलिटी किस तरह निकालते हैं एंड उनकी जनरेटर कैसे पास होती है, राइट। लेकिन आज के वीडियो लेक्चर में हम थोड़े जो कॉम्प्रहेंसिव क्वेश्चन देखेंगे और साइड पे साइड में हम ये भी देखेंगे कि अगर एग्जाम में लैंग्वेज में अगर कुछ चेंज किया है या किस तरीके से वो पूछ सकते हैं एग्जाम में, तो वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव से। Kusum limited issued twenty five thousand shares of rupees thirty five each, premium दे रखा that is rupees ten each. The whole of the issue was underwritten by A, B and C. And A ने देखिए यहाँ पर जो है, अच्छा यहाँ पर देखिए whole of the issue that means company पच्चीस हज़ार शेयर जो है कंपनी इशू करने जा रही है और अंडरराइटर ने जो अपनी गारंटी दी है वो पूरी पच्चीस हज़ार की दी है, राइट। इसके बाद ए ने बोला कि मैं पंद्रह हज़ार शेयर्स लेके जाऊँगा, बी बोल रहे मैं साढ़े सात हज़ार शेयर लेके आऊँगा, सी बोल रहा है कि मैं ढाई हज़ार शेयर लेके आऊँगा। और देखो तीनों को आप जब ऐड करोगे तो देखिए ये आपके पच्चीस हज़ार शेयर बन जाएंगे, राइट। अच्छा, इसमें जो है आपका जो है ये फर्म अंडरराइटिंग भी है। फर्म अंडरराइटिंग का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर जो है अंडरराइटर से बोलते हैं कि हम जो है आपकी कंपनी में पर्सनल इंटरेस्ट देना चाहते हैं, हमें इंटरेस्ट है, तो हम जो है वो पर्सनल यहाँ पर आपकी कंपनी में एज ए शेयर होल्डर जो यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे। और वो बोलते हैं कि ए बोलता है कि मैं आपकी कंपनी में ढाई हज़ार शेयर्स खरीदूंगा, बी बोलता है कि मैं एक हज़ार शेयर खरीदूंगा, सी बोलता है कि मैं पाँच सौ शेयर खरीदूंगा, राइट। आगे लिखा हुआ है share supplied by the public that is twenty two thousand five hundred. The following being the mark application including firm underwriting, that is A eight thousand, B five thousand, C two thousand. Now we need to calculate the liability of each underwriter, right. देखिए मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ पर आपको जो है क्वेश्चन की लैंग्वेज जो है बहुत ध्यान से पढ़नी है कि क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है, किस तरह से पूछा हुआ है और हमें किस तरह जो है वहाँ पर आपको एग्जाम में प्रेजेंटेशन कैसे देनी है वो भी बहुत मैटर करती है, राइट। तो देखिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखिए ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिए टोटल एप्लीकेशंस कितने रिसीव हुई है, that is eighteen thousand five hundred. Sir ये आपने कैसे निकाला? मैंने लिखा हुआ यहाँ पर एक्सक्लूडिंग फर्म अंडरराइटिंग, ठीक है। वैसे तो देखिए टोटल पच्चीस हज़ार जो है वो रिसीव हुई थी, लेकिन इसमें जो है फर्म अंडरराइटिंग भी थी, इसमें से आपको ये सब माइनस भी तो करने होंगे ये सब, ठीक है। आप माइनस कर दो पच्चीस हज़ार प्लस ये तीन हज़ार और चार हज़ार, ठीक है। तो मिली कितनी थी देखिए बाईस हज़ार पाँच सौ। तो बाईस पाँच सौ में से इतनी एप्लीकेशंस आई थी। बाईस पाँच सौ में से मैंने जो फर्म अंडरराइटिंग जो है वो कितनी की, चार हज़ार रुपये की है, वो मैंने माइनस कर दी तो कितना दैट इज़ अट्ठारह हज़ार पाँच सौ। ठीक है, तो वो वही मैंने अमाउंट यहाँ पर लिखा हुआ है कि टोटल एप्लीकेशन जो रिसीव हुई है कितनी हुई है, अट्ठारह हज़ार पाँच सौ एक्सक्लूडिंग फर्म अंडरराइटिंग। इसके बाद इसमें से मैंने क्या करा, मार्क्ड एप्लीकेशन माइनस कर दी, जो कि मार्क्ड एप्लीकेशन देखिए क्वेश्चन में गिवन नहीं है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि मार्क्ड एप्लीकेशन तो है, लेकिन लिखा हुआ है इंक्लूडिंग फर्म अंडरराइटिंग, जो कि कितनी कितनी है, आठ हज़ार, पाँच हज़ार और दो हज़ार। तो इसका मतलब इसमें जो है फर्म अंडरराइटिंग भी इंक्लूड है चार हज़ार रुपये की, तो वो भी जो माइनस करना होगा, तो वो मैंने माइनस कर दिया। ठीक है, अगर आप देखिए इन सबको अगर आप ऐड करोगे आठ हज़ार, पाँच हज़ार और दो हज़ार, तो अमाउंट कितना आता है, पंद्रह हज़ार रुपये का। इन सबको ऐड करोगे तो पंद्रह हज़ार आएगा। इसमें से मैंने जब फर्म अंडरराइटिंग माइनस कर दी तो आपके पास जो है firm sorry marked application excluding firm underwriting कितनी आएगी, ग्यारह हज़ार। तो ये ग्यारह हज़ार आ गई, यानी कि अनमार्क्ड एप्लीकेशन कितनी हुई, साढ़े सात हज़ार। अनमार्क्ड एप्लीकेशन किस कहते हैं, जो कंपनी अपनी एफर्ट से जो है शेयर एप्लीकेशन लेके आती है, उसको बोलते हैं हम unmarked applications, right. I repeat, पहले हमको आइडेंटिफाई करना होगा कि अनमार्क्ड एप्लीकेशंस क्यों कैसे आई है। सर आपने यही मेथड क्यों फॉलो करा, वो इसलिए डियर क्योंकि हमको जो है जो भी हमें एप्लीकेशन रिसीव हुई थी वो इंक्लूडिंग हमारी जो है फर्म अंडरराइटिंग थी, फिर जो मार्क्ड एप्लीकेशन थी वो भी इंक्लूडिंग थी, तो मुझे जो यहाँ पर माइनस करना पड़ा, इसलिए मुझे ये तरीका जो है वो अडॉप्ट करना पड़ा कि मुझे निकालना है दैट इज़ अनमार्क्ड एप्लीकेशन, वो कितनी आएगी, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, राइट। अब बस हम अपनी वही टेबल यूज़ करेंगे, that mean statement showing liability of underwriters. तो देखिए ग्रॉस लायबिलिटी कितनी कितनी है, आपने क्वेश्चन में पढ़ा ही था, कितनी कितनी थी, पंद्रह हज़ार, साढ़े सात हज़ार और ढाई हज़ार। ठीक है, इंक्लूडिंग फर्म अंडरराइटिंग कोई दिक्कत नहीं है, हमें तो ग्रॉस लायबिलिटी से मतलब है, तो हम लिखेंगे ग्रॉस लायबिलिटी पंद्रह हज़ार, साढ़े सात हज़ार और ढाई हज़ार लिख दिया। इसके बाद हम लिखेंगे मार्क्ड एप्लीकेशंस। मार्क्ड एप्लीकेशन में याद रखना इसमें आपको सब कुछ एक्सक्लूड करना है, marked means mark, that means excluding firm underwriting, ठीक है, एक्सक्लूडिंग अनमार्क्ड, वो सब कुछ नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ मार्क्ड आएगा आपका। तो देखिए मार्क्ड एप्लीकेशन कितनी कितनी थी, यहाँ पर लिखा हुआ गिवन आपको आठ हज़ार, पाँच हज़ार और दो हज़ार, लेकिन इन सब में आपकी जो है फर्म अंडरराइटिंग भी इंक्लूड थी, तो वो मुझे माइनस करना पड़ा। तो आठ हज़ार माइनस ढाई हज़ार, फिर पाँच हज़ार माइनस एक हज़ार, दो हज़ार माइनस पाँच सौ, तो वो मैंने माइनस कर दिया, तो मार्क्ड एप्लीकेशन ये आ गई। इसके बाद अब क्वेश्चन यहाँ पर सवाल ही उठता है कि सर आपने अलग से फर्म अंडरराइटिंग यहाँ पर शेयर्स क्यों माइनस करा, आपका क्वेश्चन होना चाहिए, डेफिनेटली होना चाहिए। अगर आप ध्यान से देखिए क्वेश्चन में, अगर मैं अगर कंफ्यूजन हो रही है, मैं एक बार थोड़ा सा इसको मैं रब कर देता हूँ।
अगर आप पूरे क्वेश्चन में देखें यहाँ पर कहीं लिखा है कि यहाँ पर जो है जो फर्म अंडरराइटिंग का जो बेनिफिट है वो किस तरह देना है, बेनिफिट देना है या नहीं भी देना, वो बात बोली हुई है, कुछ बताया ही नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जो है आपके दो केसेस हो सकते हैं। देखिए फर्स्ट केस आपका क्या हो सकता है कि या तो आप जो है फर्म अंडरराइटिंग, फर्म अंडरराइटिंग जो शेयर्स हैं इसको आप ट्रीट करो, that is treated as marked applications, marked applications. और सेकंड केस आपका बनता है that is firm underwriting not treated as, या फिर ये लिख सकते हो that is treated as unmarked applications. Sir दोनों में फ़र्क क्या है, बिल्कुल आपको पता होना चाहिए। देखिए अगर हम बात करें फर्स्ट, यानी कि अगर मान लीजिए कि मैं फर्म अंडरराइटिंग को ट्रीट करता हूँ as a marked applications, right. तो आप क्या करते हो, देखो आप मार्क्ड एप्लीकेशन को कैसे ट्रीट करते हो। मार्क्ड एप्लीकेशन मीन्स जो, अ, जो अंडरराइटर है जो अपने एफर्ट से जितने जितने नंबर ऑफ शेयर्स लेकर आए वो हम उसकी ग्रोस लायबिलिटी से लेस कर देते हैं, राइट। तो ऐसे हम फर्म अंडरराइटिंग को करेंगे। That means firm underwriting यानी कि अपनी जो कम, यानी कि जो अंडरराइटर अपने पर्सनल इंटरेस्ट से उसी कंपनी में, सेम कंपनी में इन्वेस्ट कर रहा है, जितने नंबर ऑफ शेयर्स वो इन्वेस्ट कर रहा है उसकी ग्रोस लायबिलिटी से वो लेस हो जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए ए बोल रहा है कि मैं ढाई हज़ार शेयर, अ, जो है आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करूँगा, बी बोल रहा है मैं हज़ार करूँगा और सी बोल रहा है मैं पाँच सौ करूँगा, ठीक है। तो ये एग्जैक्ट यानी जो एब्सोल्यूट जो amount, uh, number of shares given है यही सेम आप उनकी जो ग्रोस लायबिलिटी से माइनस हो जाएगा। ये हो गया फर्स्ट केस। सेकंड केस, अगर मान लीजिए ये क्वेश्चन में लिखा होता कि फर्म अंडरराइटिंग यानी कि that means firm underwriter that is to be treated as unmarked applications. अच्छा बताइए अनमार्क्ड एप्लीकेशन को कैसे ट्रीट करते हैं? अनमार्क्ड एप्लीकेशंस कैसे आती है? दैट मीन्स वो रिमेनिंग शेयर्स जो कंपनी ने अपने एफर्ट से लेके आए हैं, ठीक है सर, वो भी तो ग्रोस लायबिलिटी से माइनस होता है। यस, वो भी ग्रोस लायबिलिटी से माइनस होता है, लेकिन वो कौन से रेशियो से डिवाइड होता है? वो सर डिवाइड होता है as per gross liability ratio. That means उनको वो वाला बेनिफिट नहीं मिल पाता जो एज अ मार्क्ड एप्लीकेशन मिल पाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो उस रेशो में बटेगा, यानी जो ये जो ग्रोस लायबिलिटी ये जो है ना, ये इस रेशो में बढ़ जाएगा। भाई हो सकता है कोई शेयर ज़्यादा लेकर आया, कोई कम लेकर आया हो, ठीक है, तो वो उनको वो वाला बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब आप देख सकते हो इस पूरे क्वेश्चन में कहीं लिखा नहीं है कि फर्म अंडरराइटिंग को आपको किस तरह ट्रीट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एज्यूम करा है कि फर्म अंडरराइटिंग को हम यहाँ पर एज अ मार्क्ड एप्लीकेशन, अ, मान के चल रहे हैं, लेकिन जब भी एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन आए तो आपको एक कोई एक मेथड फॉलो करना है, और बट जो भी मेथड फॉलो कर रहे हो ऊपर एक एज्यूम कर दो, वहाँ पर एक पॉइंट लिख दो कि firm underwriting that is to be treated as unmarked applications और या फिर मार्क्ड एप्लीकेशंस, दैट्स इट।
राइट। तो देखिए मैंने यहाँ पर सॉल्यूशन में यहाँ पर क्या करा कि फर्म अंडरराइटिंग को मैंने as a marked application treat किया है। तो देखिए ए जो है ढाई हज़ार शेयर जो है वो अप्लाई कर रहा है कंपनी में, बी इतने शेयर अप्लाई कर रहा है और सी इतने शेयर अप्लाई कर रहा है, वो मैंने माइनस कर दिया। उसके बाद अनमार्क्ड एप्लीकेशन कितने थे, साढ़े छः हज़ार के, जो कि मैंने जो है यहाँ पर देखिए इन सब की जो, जो रेशो है दैट मीन्स पंद्रह हज़ार, साढ़े सात हज़ार और ढाई हज़ार, रेशो कितनी आएगी three two, sorry six is to three two one. तो मैंने ये सब में डिवाइड कर दिया, बस बैलेंस अमाउंट ये आ गया दैट इज़ ढाई हज़ार, ढाई सौ और ढाई सौ। अब यहाँ पर सी का जो है ढाई सौ वो क्या हुआ, माइनस आया, सरप्लस अमाउंट है ये, यानी कि उसके एक्स्ट्रा शेयर आ गए, तो वो किसमें बढ़ जाएँगे, वो ए और बी में बढ़ जाएँगे। सर कौन से रेशियो में होंगे, पहले रेशियो क्या थी six is to three two one, तो सी का हटा दो बच क्या गया six is to three, that means two is to one, तो ये बढ़ गया ढाई सौ, राइट। बस अब ये आपका आ गया net, uh, liability excluding firm underwriting कितना हुआ, दिस से दिस अमाउंट। लेकिन हमें निकालनी total liability, so total liability that means including firm underwriting, तो फर्म अंडरराइटिंग को फिर से ऐड बैक किया तो ये ऐड कर दिया, तो ये फाइनल जो है टोटल लायबिलिटी ये बन गई, दैट्स इट। ठीक है, इस पूरे क्वेश्चन में आपको यही करना था। सो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स बाद में समझेंगे, पहले क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़ लेते हैं एक बार। <clears throat> अ, देखिए ये क्वेश्चन जो है आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी टू ईयर में आया था, तो उसको ध्यान से देखिएगा। Fast Limited came to, uh, came with the appli-, uh, with the public issue that is six lakh equity shares of rupees ten each. The entire issue was underwritten. That means पूरे के पूरे यानी कि पूरे छह लाख शेयर की गारंटी यहाँ पर अंडरराइटर दे रहे हैं। कितने अंडरराइटर हैं, A B and C. A बोल रहा है इतने शेयर की गारंटी, बी इतने शेयर की गारंटी एंड सी इतने शेयर की गारंटी दे रहे हैं। A B and C also agreed on firm underwriting that is forty eight thousand, eighteen thousand, sixty thousand share respectively. Then total subscription received by the company excluding firm underwriting, ये एक्सक्लूडिंग लिखा हुआ है, sorry, excluding firm underwriting, excluding marked applications कितनी है, नाइन्टी थाउजेंड है। ध्यान से देखिए कंपनी ने जो है यहाँ पर नब्बे हज़ार शेयर रिसीव किए हुए हैं, नब्बे हज़ार, लेकिन इसमें ना तो फर्म अंडरराइटिंग इंक्लूड है, ठीक है, और ना ही यहाँ पर जो है मार्क्ड एप्लीकेशंस है, कुछ भी इंक्लूड नहीं है। तो आप ही बताइए जो नाइन्टी थाउजेंड वो कौन से शेयर होंगे? मीन्स यहाँ पर देखा जाए तो ये वो शेयर है जिनका जो है अंडर राइटर से कोई लेना देना नहीं है। तो ये जो एप्लीकेशंस आई होगी ये कौन सी एप्लीकेशन होगी? Basically that is equivalent to unmarked applications.
देखिए साफ साफ लिखा हुआ है total subscription received by the company excluding firm underwriting, वो तो है ही नहीं इसमें इंक्लूड, और मार्क्ड एप्लीकेशन बनी है, यानी कि जो अंडरराइटर ने अपने एफर्ट से जो एप्लीकेशन लेके आई थी और जो अंडरराइटर ने खुद अपने पैसे इन्वेस्ट किए थे कंपनी में, वो तो उसमें कुछ इंक्लूड ही नहीं है। तो बचा कौन इसमें, कंपनी का एफर्ट ही बचा होगा। तो जो टोटल सब्सक्रिप्शन लिखी हुई नाइन्टी थाउजेंड वो कौन सी है, अनमार्क्ड एप्लीकेशंस। आगे लिखा हुआ है the marked applications excluding firm underwriting, वो कितनी कितनी है, ये है। The underwriters contract provides that credit for unmarked applications, ये लैंग्वेज ध्यान से पढ़ना, that credit for unmarked applications to be given underwriters in proportion to the shares underwritten and the benefit of the firm underwriting is to be given to individuals underwriter. याद रखना क्लास, मैं फिर से बोल रहा हूँ, मान लीजिए अगर फर्म अंडरराइटिंग के जो शेयर्स हैं अगर उनको बेनिफिट मिल रहा है, बेनिफिट मिल रहा है तो फिर उनकी जो है रिस्पेक्टिव जितने भी शेयर्स हैं उस रेशो में वो जो है उनको बेनिफिट मिलेगा। लेकिन अगर मान लीजिए क्वेश्चन बोल रहा है कि बेनिफिट नहीं देना चाह रहे, तो फिर उनकी जो है वो gross liability ratio, gross liability ratio, sorry आप ना इसको ना एक मिनट इस तरह लिखिए यहाँ पर कि अगर बेनिफिट मान रहे हैं तो लिखो मार्क्ड एप्लीकेशंस, सीधी सी बात, जैसे मार्क को ट्रीट करते हो वैसे करोगे, और अगर नहीं कर रहे तो सीधी सी बात है इसको लिखो भी अनमार्क्ड। अनमार्क्ड कैसा होता है, as per gross liability ratio, आपको कंफ्यूजन ही नहीं होगी, राइट। आगे लिखा हुआ है the agreed commission was four percent of the issue price, now we need to require the liability of each underwriter, calculate the amount payable by the company and the pass necessary general in the books of company, right. I believe आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा अच्छे से। चलिए अब देखते हैं इसका solution. Question number seven, statement showing liability of the underwriters. देखिए ग्रॉस लायबिलिटी कितनी कितनी है, तीन साठ, डेढ़ सौ और नब्बे। अब बोलेंगे सर आपने ऊपर ऊपर हर क्वेश्चन में वर्किंग नोट बनाया, यहाँ पर आपने वर्किंग नोट ही नहीं बनाया, भाई क्यों निकालूं मैं? अब तक वर्किंग नोट बनाता था to know the exact number of shares of the unmarked applications. यहाँ तो मुझे पहले से पता है कि अनमार्क्ड एप्लीकेशन नब्बे हज़ार गिवन ही है, तो इसलिए मैंने वहाँ वर्किंग नोट बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। इसके बाद मार्क्ड एप्लीकेशन आपको क्वेश्चन में गिवन है ये, ये और ये। फर्म अंडरराइटिंग आपको गिवन है ये, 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 राइट। अच्छा याद रखना, अ, यहाँ पर जो है मैंने ये क्यों माइनस करा, बिकॉज यहाँ पर लिख साफ साफ क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि बेनिफिट जो है वो दे रहे हैं कंपनी को, फर्म को, फर्म राइटिंग के बेनिफिट दे रहे हैं, तो इसलिए जो है मार्क्ड एप्लीकेशंस की तरह ट्रीट किया जाएगा।
तो जितने जितने शेयर्स अवेलेबल थे वो मैंने माइनस कर दिए। अनमार्क्ड एप्लीकेशन नब्बे हज़ार थे, उसको जो ग्रोस लाइबिलिटी रेशियो में डिवाइड कर दिया, ये आ गया बैलेंस आ गया। इसके बाद ये आ गया नेगेटिव, तो नेगेटिव किसका आ रहा है, सिर्फ एक का आ रहा है, ठीक है, सत्रह हज़ार। तो इसका जो, जो शेयर है वो ए और बी में बट जाएगा, तो रेशो क्या बच गई, that is twelve is to five, तो वो बांट दिया। नेट लाइबिलिटी आ गई और फिर फंड राइटिंग फिर से ऐड बैक कर दिया, तो टोटल लाइबिलिटी ये बन गई, राइट। तो देखिए क्वेश्चन में आपकी लाइबिलिटी पूछी तो वो हो गया। अब सेकंड पूछा that is calculate the amount payable by company और लाइक बाय अंडरराइटर, दोनों निकालना हमें। तो यहाँ पर देखिए एक स्टेटमेंट और बनाई, that is computation of amount payable to और बाय अंडरराइटर्स। टोटल लाइबिलिटी देखिए कितनी कितनी होती थी, मैंने क्या करा यहाँ से बस कॉपी पेस्ट कर दिया दिस, ये देखिए यहाँ पर कॉपी पेस्ट करा और कुछ नहीं करा हमने। इसमें से बताओ ये जो एप्लीकेशन यानी कि जो लाइबिलिटी आएगी ये नंबर ऑफ शेयर्स की है, याद रखना ये क्या है, that is the number of shares, right. इसको मैं एप्लीकेशन मनी से मनी से इसको मल्टीप्लाई करूँगा। एप्लीकेशन मनी कितनी है, दस रुपये की है, तो मैंने ये उससे मल्टीप्लाई कर दिया। सो दैट मीन्स अब इनको जो ये अमाउंट पे करना होगा, लेकिन अंडरराइटर्स को कमीशन मिलेगा चार परसेंट का, ठीक है, तो वो अमाउंट ही आ गया। सर ये अमाउंट आपने कैसे निकाला, देखिए ज़रा ए का मैंने कैसे निकाला होगा, एज पर ग्रोस लाइबिलिटी। देखिए ग्रोस लाइबिलिटी कितनी दी है, तीन लाख साठ हज़ार की एक ही है, ठीक है। तो देखिए मैं ए का बता रहा हूँ कैसे निकाला मैंने, तीन साठ, ठीक है, और इशू प्राइस कितना है, दस रुपये का है, और फिर उसका चार परसेंट, तो ये कितना आ जाएगा आपका one lakh forty four thousand. ऐसे ही मैंने बी का किया और सी का किया, ये माइनस कर देंगे, तो that means net amount receivable by the underwriters, that mean this में इसमें अमाउंट हो जाएगा। जनरल एंट्री का देखिए क्या, क्या करेंगे, देखिए जो फर्स्ट एंट्री होगी, ये जो फर्स्ट एंट्री हुई है ये कौन सी एंट्री है, अगर आपको पता हो तो ये बताओ कि कौन सी एंट्री है। ये वो एंट्री होती है जो क्या नाम है, जस्ट मिनट, यस, देखिए जो first entry that is bank account debit to equity share application, amount कितना है, that is thirty lakh. Sir thirty lakh कैसा लाया, कैसा आया, three lakh multiply by ten, ten क्या है आपका, that is the issue price of each share. Sir three lakh. देखिए जो ये जो फर्स्ट एंट्री जो होती है ये कौन सी होती है, इट मीन्स जो एक तो मार्क्ड एप्लीकेशन जो आई है, प्लस अनमार्क्ड जो एप्लीकेशन आई है उन सबका जो टोटल है, देखिए मार्क्ड एप्लीकेशन कितनी थी, अगर सबका देखिए ये जो गिवन आपको दैट इज दिस वन, कौन से गए ये, अगर आप इन तीनों को, इन तीनों को ऐड करोगे तो ये आपका आ जाएगा that is two lakh ten thousand shares, right. और अनमार्क्ड कितने, दैट इज नाइन्टी थाउजेंड, तो ये भी आप ऐड कर दो, टोटल कितने हो गए, तीन लाख शेयर हो गए, ठीक है। जो कंपनी ने अपने एफर्ट से और जो अंडरराइटर्स हैं उन्होंने अपने एफर्ट से जितने भी शेयर रिसीव किए थे, ये जो इशू हैं और उसको मैंने इशू प्राइस में सिंप्लीफाई कर दिया, तो कितना का three lakh thirty lakh thirty lakh. अब इसके बाद देखेंगे कि अंडरराइटर्स की टोटल लायबिलिटी बनती कितनी थी। देखिए ये हमने निकाला था, ये देखिए ये लायबिलिटी थी, ये ये ये, तो देखिए तो A B C equity share application to equity share, तो ये सब हमने मल्टीप्लाई कर दिया इन सबको। इक्विटी शेयर एप्लीकेशन देखिए अमाउंट थर्टी लाख था, वो मैंने यहाँ लिख दिया, तो टोटल कितना हो गया साठ लाख। तो साठ लाख देखो आना भी चाहिए था, देखिए कितने शेयर से टोटल, देखो छः लाख के थे, तो छः lakh multiply by ten that is sixty lakh. अब देखिए अंडरराइटर को जो कमीशन देना था वो भी देना था, अंडरराइटर को कमीशन कैसे देना था, ये है मैंने अमाउंट यहाँ निकाला, देखिए one lakh forty four thousand, sixty thousand, thirty thousand, ठीक है, ये हो गया टोटल अमाउंट हो गया that is two lakh forty thousand. इसके बाद ये जो है अमाउंट जो पे करना है किसको, कंपनी को पे करना है, सॉरी ये अंडरराइटर्स को, सॉरी अंडरराइटर्स पे करेंगे कंपनी को, राइट। ये हमने नेट अमाउंट रिसीवेबल निकाला था ना, that is to be receivable by company, right. मैं सीधी सी बात है, देखिए ना इतना पैसा तो उनको लाना लाना था, ये तो उनको लाना था, ठीक है, और ये अंडरराइटर्स को पे करना था, तो ये क-, क्या नाम है, कंपनी तो नेट अमाउंट ही रिसीव करेगी ना, राइट। तो देखिए जनरल एंट्री होगी, so this is the question number seven. अब क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़ते हैं। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा लेंदी है, ध्यान से पढ़ेगा। Narayan Limited planned to set up a unit for manufacture of bulk drugs for the purpose of financing the unit of board of directors have issued 15 lakh equity shares for rupees 10 each. 30% of the issue were reserved for promoters. That means after 15 lakh 30% जो है वो promoters के लिए रिजर्व्ड है, तो उसका मतलब इसका अंडरराइटर से कोई लेने देना नहीं है। And the balance was offered to public. Aditya Diwan and Anup have come forward to underwrite the public issue in the ratio of three to one is to one and also agreed for the firm underwriting, that is 30,000, 20,000 and 10,000. The underwriting commission was fixed at 4%. The amount payable on application, that is 2.5 per share.
Then detail subscription given आपको, मार्क्ड एप्लीकेशन दी हुई है आपको, ए की इतनी, बी की इतनी, सी की इतनी। Then we need to require the show allocation of liability of among the underwriters, pass necessary entries for underwriters net liability and the receipt of the payment और फ्रॉम, ठीक है, नेट लायबिलिटी टुवर्ड्स दिस, ये सब हमें कैलकुलेशन करनी है, राइट। अब देखिए इस क्वेश्चन में सर आपने ऐसा क्या था, हमने आप मतलब लेंथी क्यों बोल रहे हो और थोड़ा इसको ट्रिक क्यों बोल रहे हो? ट्रिकी कुछ नहीं है एक्चुअली, क्या है यहाँ पर क्वेश्चन में, यहाँ पर question selected regarding the firm underwriting. Question में कहीं लिखा नहीं whether the firm underwriting is to be treated as marked applications और अनमार्क्ड एप्लीकेशंस, देन वेट बेनिफिट देना है या नहीं देना, तो हमें क्वेश्चन गिवन नहीं है। अब मैं इन इसी क्वेश्चन को जो है दोनों ही तरीके से एज्यूम करके करा रहा हूँ, करा रहा हूँ, आपको बहुत ध्यान से देखना है। चलिए सॉल्यूशन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए टोटल एप्लीकेशन बनी कितनी रिसीव हुई है, ध्यान से देखो तो। देखिए मार्क्ड एप्लीकेशन है, इन सब का टोटल करें तो कितना होगा, दैट इज़ ये आपका हो जाएगा आठ लाख की जो है तो मार्क्ड एप्लीकेशन हो गए, राइट। और बाकी तो ये गारंटी दी थी अंडरराइटर्स ने कितने की, साठ हज़ार की तो फर्म अंडरराइटिंग है, राइट। हाँ जी, देखिए यहाँ पर एक्चुअली ये डेढ़ लाख शेयर्स हैं, मतलब ए ने मतलब जो आदित्य ने जो गारंटी दी थी वो साढ़े पाँच लाख शेयर्स की दी थी, दीवान ने दो लाख शेयर्स की गारंटी दी थी, अनूप ने डेढ़ लाख शेयर्स की दी थी और अनमार्क्ड ये है। सबका टोटल करें तो देखिए ये आपका बन रहा है that is nine lakh fifty thousand, right. देखिए क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, टोटल कितने शेयर्स है, पंद्रह लाख थे, पंद्रह में से तीस परसेंट यानी कि देखा जाए तो पंद्रह लाख का तीस परसेंट यानी कि साढ़े चार लाख, ये तो प्रोमोटर के पास चले गए, बच्चे कितने हैं ये साढ़े दस लाख। साढ़े दस लाख में से देखिए मार्क्ड और अनमार्क्ड को हटा दें तो कितने हो गए ये साढ़े नौ लाख माइनस कर दूँ बचे कितने ये एक लाख। अब एक लाख में से भी जो है फर्म अंडरराइटर ये हैं, कितने हो गए ये? साठ हज़ार। इसमें से ये साठ हज़ार भी माइनस कर दो। तो अभी भी, भी जो है अंडर राइटर्स के ऊपर जो है चालीस हज़ार शेयर्स किए हैं। अब सवाल उठता है कि वो चालीस हज़ार शेयर कौन लेके आएगा, आदित्य दीवान, आदित्य दीवान या अनूप? तो उसी की हमें कैलकुलेशन करनी है, राइट। चलिए देखिए इसका सॉल्यूशन देखिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए टोटल कितने शेयर्स रिसीव हुए? साढ़े नौ लाख के, जिसमें से देखिए आदित्य इतने, दीवान इतने, अनूप इतने और अनमार्क इतने हो गए। देखिए पहले मैं जो एज्यूम कर रहा हूँ वो एज्यूम मैं ये पॉइंट कर रहा हूँ that the benefit of the firm underwriting is given to each underwriter. देखिए जब मैं ये स्टेटमेंट कर रहा हूँ दैट इज मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं जो फर्म अंडरराइटर को जो है आ, मैं मार्क्ड एप्लीकेशंस की तरह ट्रीट कर रहा हूँ, सीधी सी बात है, राइट। तो देखिए कैसे करना है इसको। ग्रोस लायबिलिटी देखिए कितनी कितनी है, रेशो में बांटा था, देखो यहाँ पर रेशो में था, ग्रोस लायबिलिटी कितनी की थी वो रेशो में थी, ठीक है। तो मैंने इसको जो ओवरऑल जो है उसको रेशो में डिवाइड कर दिया, कौन सी रेशो में, साढ़े दस लाख वाली जो रेशो है उसमें, राइट। तो कितना आ गया, six thirty, two ten and two ten, right. इसके बाद मार्क्ड एप्लीकेशन आपको गिवन है this and this and this. अच्छा सर, अब आपने ये कैसे पता चला कि जो मार्क्ड एप्लीकेशन है सर उसमें जो है फर्म अंडरराइटिंग एक्सक्लूड है? देखिए कुछ भी गिवन ना हो तो ऑलवेज एज्यूम दैट दी कि मार्क्ड एप्लीकेशन जो है उसमें फर्म अंडरराइटिंग एक्सक्लूड है, जब तो कुछ भी गिवन ना हो। अगर गिवन है फिर तो हमें उसके अकॉर्डिंगली करना है, बट गिवन नहीं है तो फिर मार्क्ड एप्लीकेशंस को हमेशा आपको फर्म अंडरराइटिंग एक्सक्लूड मान के चलना है, राइट। तो बस मार्क्ड एप्लीकेशन कितनी कितनी है ये मैंने माइनस कर दिया। अब उसके बाद पहला मेरा पॉइंट है कि मैं फर्म अंडरराइटर को जो है मार्क्ड एप्लीकेशन ट्रीट कर रहा हूँ, तो फर्म अंडरराइटिंग इन्होंने इतना ज़्यादा बोला था वो मैंने माइनस कर दिया। अनमार्क्ड कितने हैं पचास हज़ार, इसको मैंने ग्रोस लायबिलिटी के रेशो में डिवाइड करके माइनस कर दिया, बैलेंस ये बन गया। इसका बना सरप्लस बीस हज़ार, तो बीस हज़ार को किसमें डिवाइड करेंगे हम, थ्री टू वन रेशो में, तो वो मैंने बांट दिया, बैलेंस बच गया। उसके बाद फर्म अंडरराइटिंग एड बैक करा तो टोटल लायबिलिटी बन गई ये, ठीक है। इसके बाद कैलकुलेशन अमाउंट पेबल टू और बाय अंडरराइटर, तो वो देखना हमको। देखिए टोटल लायबिलिटी कितनी की थी, पैंतीस हज़ार, बीस हज़ार और पैंतालीस हज़ार इंक्लूडिंग फर्म अंडरराइटिंग। इसमें मैंने जो फर्म अंडरराइटिंग माइनस कर दिया। देखिए यही पॉइंट जो है इस क्वेश्चन को थोड़ा जो है यहाँ पर आपको कॉम्प्लिकेटेड बना रहा है। देखिए अगर आप मान लीजिए अगर आपने क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा होगा तो क्वेश्चन की जो लैंग्वेज क्या बोल रही थी कि कंपनी ने जो है पंद्रह लाख शेयर इशू करे थे कितने के, दस रुपये के हिसाब से, यानी कि फेस वैल्यू कितनी दस रुपये की, लेकिन आगे अमाउंट लिखा था कि the amount payable on application was rupees two point five share. तो बाकी के पैसे कहाँ गए, यानी कंपनी ने इशू करना चाह रही थी शुरू में दस रुपये से, कंपनी ने अभी एप्लीकेशन पे ढाई ढाई रुपये के हिसाब से मंगाए हैं, बाकी अभी तक पैसा मंगाया ही नहीं है, कंपनी सिर्फ एप्लीकेशन तक मंगाए हैं, ठीक है। तो इसलिए अब यहाँ पर जो है यहाँ पर आप अपने एजम्पशन बेस पे चल रहे हो मैंने अपनी एजम्पशन क्या मान के चली है कि जो फर्म अंडरराइटर हैं, ठीक है, क्योंकि देखिए जो एप्लीकेशन मनी पे जो यहाँ पर पहले पब्लिक पैसा लगाती है, ठीक है, तो मैंने ये मान के चल रहा हूँ कि फर्म अंडरराइटर यानी कि जो फर्म अंडरराइटर है जो अपने शेयर लगा रहे थे तीस हज़ार, बीस हज़ार और दस हज़ार, वो कब पे कर चल रहा है sir, at the time of allotment और आफ्टर एप्लीकेशन मनी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर मैं यहाँ पर अभी जो लायबिलिटी मान के चल रहा हूँ वो मैं एक्सक्लूडिंग फर्म अंडरराइटिंग मान के चल रहा हूँ। तो इसलिए मैंने ये जो फर्म अंडरराइटिंग जो, जो शेयर है वो मैंने माइनस कर दिए, तो नेट लायबिलिटी ये आ गई। इसके बाद वो ढाई रुपये के हिसाब से पे करेंगे, मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। इसके बाद कंपनी इनको जो कमीशन देगी, अच्छा कमीशन आप आपको कैसे निकालना है वो ध्यान से देखना है। देखिए याद रखना कमीशन तो हमेशा आपको जो है ग्रोस लायबिलिटी से निकालना है, यानी कि छः लाख तीस हज़ार के हिसाब से। अगर मैं ए की बात करूँ तो ए की जो है ग्रोस लायबिलिटी कैसे आएगी भाई, छः लाख तीस हज़ार उसकी, उसकी ग्रोस लायबिलिटी थी। एक शेयर ढाई रुपये का नहीं, हमेशा आपको दस रुपये से, यानी कि जो एक्चुअल जो इशू प्राइस है उसे करना है। और कितना परसेंट है, चार परसेंट, वो मैंने कर दिया। तो एक आ गया दो लाख बावन हज़ार, दीवान का एटी फोर थाउजेंड, अनूप का एटी फोर थाउजेंड, राइट। तो देखिए ये वो अमाउंट है जो कंपनी को देना है, ये वो अमाउंट है, ये वो, वो अमाउंट है जो अंडरराइटर्स देंगे। तो नेट पेबल अंडरराइटर्स को पेमेंट कंपनी कितनी करेगी, ये नेट अमाउंट है। और इसका तो यहाँ पर कुछ अमाउंट है ही नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ तो उल्टा ज़्यादा बन रहा है, तो इसलिए उल्टा यहाँ पर कंपनी को जो है यहाँ पर आ, क्या नाम है, आ, पैसा रिसीव होगा किसे, अंडरराइटर से पैंतीस सौ रुपये। तो बस अब हम जनरल एंट्री करेंगे। तो पहले आपको बताया था मैंने, ये जो फर्स्ट टू एंट्री होती है, फर्स्ट टू एंट्री होती है वो कौन सी होती है, मार्क्ड और अनमार्क्ड। मार्क्ड और अनमार्क्ड की होती है। लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हुआ कि हम जो यहाँ पर ढाई रुपये के हिसाब से कर रहे हैं, ना कि दस रुपये के हिसाब से, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जो मैंने क्या करा, यहाँ पर अब हमने कि एक्चुअल जो लायबिलिटी यानी कि इतनी कितनी कितनी है यहाँ पर, यहाँ पर कहाँ गया आपका दिस वन, पाँच हज़ार और पैंतीस हज़ार, हम इसके हिसाब से कर रहे हैं, पाँच हज़ार और पैंतीस हज़ार के हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर जो एंट्री जो है, आपको याद होगा हमने जो पहले क्वेश्चन की थी, मैंने जहाँ पर bank account debit to share application वाली एंट्री नहीं करी, नहीं करी यहाँ पर मैंने एंट्री। क्यों? क्योंकि अभी तक हमें ये नहीं पता था कि जो एक्चुअल पैसा किससे किस फॉर्म में आ रहा है, यानी कितना पैसा आ रहा है हमें ये भी नहीं पता था। पैसा तो आया, शेयर्स रिसीव हुए, लेकिन कितना है हमें पता चला। आप, आप अगर आप क्वेश्चन आंसर अगर आप देखोगे तो एप्लीकेशन मनी कितनी रिसीव हुई है, यहाँ से देखिए एप्लीकेशन मनी कितनी रिसीव हुई है, including marked as well as unmarked. अगर टोटल करेंगे कितना आएगा, साढ़े नौ लाख आ गए, साढ़े नौ लाख गए। लेकिन अगर बाकी कितने बच गए, अभी भी एक एक लाख बच गए थे, याद रखा, अभी हमने भी लिखा था, मैं यहाँ पे मैं लिखा था, ये रहा, यानी कि चार हज़ार जो वो चालीस हज़ार अभी भी रह गए। अब चालीस हज़ार कंपनी ने मंगाए थे, कब मंगाए थे या मंगाए ही नहीं है, हम कैसे पता लें? देखो अभी तक हमने पढ़ा था कि कंपनी ने हंड्रेड परसेंट यानी कि होल जो लाइबिलिटी किसको डाल दी, अंडरराइटर्स को डाल दी। उसके बाद उसके बाद हम जो है ईच अंडरराइटर के हम क्या करते थे, लाइबिलिटी निकाल देते थे। लेकिन अभी हमें पता चला कि चालीस हज़ार अभी भी एप्लीकेशन पेंडिंग है, आई नहीं है। लेकिन क्या ये कंपनी ने अब तक कॉल नहीं करी या फिर आए नहीं है, ये कैसे पता चलेगा? और अगर आए हैं तो किस किस अमाउंट से आए, ढाई रुपये के हिसाब से या फिर दस रुपये के हिसाब से, कुछ पता नहीं चल रहा। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर सारी सारी क्वेश्चन जो एजम्पशन बेस पर चल रहे हैं। तो यहाँ पर जो है हम जो है एक्चुअल जो फाइनल जो नेट लायबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग देखेंगे। तो नेट लायबिलिटी आदित्य की थी पाँच हज़ार शेयर्स के अकॉर्डिंग और अनूप की साढ़े तीन के अकॉर्डिंग, और ये मैंने इनके जो है एप्लीकेशन मनी से मल्टीप्लाई कर दिया, ये अमाउंट आ गया। इसके बाद कमीशन जो है इतने के हिसाब से देंगे, ये अमाउंट आ गया, सबको ऐड कर दिया। ठीक है, और फिर यहाँ पर देखिए इतना पैसा जो यहाँ पर कंपनी को देना था, कंपनी को सॉरी कंपनी को मिलना था, कंपनी को मिलना था, एंट्री करेगी, कंपनी का पैसा आएगा तो bank account debit to Anup account. ठीक है, तो वही एंट्री करी पैंतीस सौ रुपये के हिसाब से, और बाकी इन दोनों का पेमेंट करनी थी तो ये एंट्री हो, दैट्स इट. इसके बाद जो है सेकंड मैंने एजम्पशन लेके चला कि बेनिफिट जो फर्म अंडरराइटर है वो ईच अंडरराइटर को आ, क्या नाम है नहीं मिल रहा, इज़ नॉट गिवन टू होगा ये, इज़ नॉट गिवन, तो नॉट गिवन है दैट मीन्स क्या मान रहे हैं हम, अनमार्क्ड एप्लीकेशंस। तो बस ये अमाउंट लेकर हमने मार्क्ड एप्लीकेशन करा है। अब मार्क्ड और अनमार्क्ड कितना हो गया, एक लाख दस हज़ार, इनको जो इस रेशियो में बांट देंगे। इसके बाद बैलेंस निकाला, इसके बाद ये जो बैलेंस है ये सरप्लस जो है हमने आ, किस रेशियो में जाएगा ये आपका, आ, अच्छा ये भी है और ये भी है। ठीक है, तो टोटल मिला के कितना हो गया बीस हज़ार, तो ये सारा बीस हज़ार जो है वो इसके में ट्रांसफर हो जाएगा। नेट लाइबिलिटी ये बन गई, और फिर फर्म अंडरराइटिंग ऐड करेंगे तो आपकी होगी टोटल लाइबिलिटी होगी। इसके बाद ग्रोस लाइबिलिटी के हिसाब से देखेंगे यहाँ पर, ये होगी gross liability of each underwriter, firm underwriting को माइनस करेंगे, इसके बाद ढाई रुपये के हिसाब से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर कमीशन जो है पे पेबल करना अंडरराइटर्स को वो ये अमाउंट है, और फिर नेट अमाउंट पेबल यहाँ पर इस बार सबको जो है पेमेंट करना पड़ेगा कंपनी को। ठीक है, तो बस पहली एंट्री तो आपकी यही हो ही रही है आपकी। ये सर आपने कैसे निकाला, यहाँ पर देखिए अमाउंट पेबल ऑन एप्लीकेशन ढाई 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 रुपये के हिसाब से सिर्फ और सिर्फ किसको पेमेंट आ रही है, किससे पेमेंट आ रही है, लास्ट पर्सन से, यानी कि अनूप से आ रही है। उसके बाद तीन को जो है यहाँ पर कमीशन मिलेगा और फिर उसके बाद देखा कि एक्चुअल नेट पेमेंट जो हमें ये करनी है, तो इसके हिसाब से हमने ये एंट्री करी, दैट्स इट। ठीक है, देखिए वैसे क्वेश्चन इतना कॉम्प्लिकेटेड आता नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने एक एग्जांपल करा दिया ताकि आपकी जो है इस चीज़ से प्रैक्टिस हो जाए। ठीक है, देखिए अब हमने जो है ऑलमोस्ट जो है सारे एग्जाम्पल की कर लिए। आपके पास जो भी बुक्स अवेलेबल हैं आप उससे जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। मोर और लेस आपके एग्जाम्पल यही होंगे। ठीक है, इससे बाहर कुछ नहीं आ सकता, बस लैंग्वेज घुमा फिरा देंगे, अमाउंट आपके चेंज हो जाएगा, बाकी और कुछ भी नहीं। ये चैप्टर बहुत ईजी है। Alright, so this chapter is over now. So class, I hope you have understood very well. Thank you.